हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम डिस्ट्रैक्शंस पे बात करेंगे। डिस्ट्रैक्शंस आप स्टडीज़ के वक्त डिस्ट्रैक्शन होती है, हर वक्त डिस्ट्रैक्शन होती है। एक डिस्ट्रैक्शन एक जो वर्ड है ना, वो ही हमें अंदर से खाया जाता है। अब डिस्ट्रैक्शन ऐसी नहीं होती कि आप जब फ़ोन चला रहे हैं, अब उस फ़ोन में आप जो भी चला रहे हैं, फिर आपको याद आता है पढ़ाई करनी है, ये तो हम फ़ोन हमारे लिए गलत है, या फिर कोई और खेलना है तो वो वो वाली डिस्ट्रैक्शन की हम बात नहीं करेंगे। वो तो है ही डिस्ट्रैक्शन, बट एक डिस्ट्रैक्शन ऐसी होती है जब आप पढ़ाई करने बैठते एकदम कॉपी किताब लेके हर तरफ, बट आप देख कॉपी की तरफ रहे, माइंड में कुछ और चल रहा होता है कि माइंड में यहाँ इस दोस्त के साथ यहाँ पे घूमना है, या ये कुछ और सोच रहे हैं, या कुछ और कुछ भी आप आपकी एज में आप जो भी सोचते हैं वो आपको ही पता होगा, कोई और नहीं जान सकता कि आप क्या सोच रहे हैं। तो आ, हर एक बच्चा इसे रिलेट कर सकता है कि जब भी आप बैठने बैठते हैं तो आप फिर बुक तो ऐसे यहाँ पे खुली रहती है, बट यहाँ पे बुक में गोला गोला कुछ हो रहा है एंड आप कुछ भी पेंसिल से ड्रॉ करे जा रहे हैं एंड माइंड में कुछ और चल रहा है। तो उस डिस्ट्रैक्शन को कैसे ख़त्म करें उससे आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो डिस्ट्रैक्शन जो होती है हमारी, वो सबसे पहले हमारी कन्फ्यूज़न से आती है कि हम कंफ्यूज रहते हैं। एक तो ये बहुत बड़ी वजह होती है, आप अपने फ्यूचर के लिए कंफ्यूज रहते हैं कि ये मैं पढ़ रहा हूँ तो क्या होगा मेरा, आगे मैं इसे पास कर भी पाऊँगा, ये तो बहुत हार्ड सब्जेक्ट है, मेरा नीट क्लियर होगा, मेरा ट्वेल्थ के बाद क्या होगा। तो बहुत सारी कन्फ्यूज़न रहती हैं, आप पढ़ाई करते वक्त यही कन्फ्यूज़न सोचते रहते हैं। तो इन तो ये डिस्ट्रैक्शन की एक बहुत बड़ी वजह बन जाती है कन्फ्यूज़न हमारी कि हम हमें करना क्या है। बट जब हम जिस पढ़ाई को अभी हम कर रहे हैं, अगर हम उसे विदाउट एनी कन्फ्यूज़न कर लें तो वो हमें आगे जाके हेल्प करेगी, जिससे हमारी जो आगे की कन्फ्यूज़न है वो रहेगी नहीं। अपने आप को एकदम बिज़ी रखो, एकदम ज़्यादा वाला, कि आपको कन्फ्यूज़न या डिस्ट्रैक्शन कुछ कर ही ना सके। पढ़ाई से एकदम प्यार ही कर लो, एकदम बुक्स एज अ लवर बना लो। अगर आप इस बार डिस्ट्रैक्शन आपको कन्फ्यूज़न पे होती है, अगर आप कंफ्यूज है कि आपको करियर ऑप्शन में क्या करना है, तो आपको पढ़ाई को एज अ लवर ही बना लेना है। आ, तो कन्फ्यूज़न नहीं रहेगी, कन्फ्यूज़न नहीं रहेगी तो आपका पढ़ाई में मन भी लगेगा, एज अ डिस्ट्रैक्शन एक आपकी हट जाएगी। फिर कन्फ्यूज़न की बात ना करें हम तो मल्टीपल थिंकिंग्स आपके मन में चलती हैं। अगर कंफ्यूज नहीं है फ्यूचर को लेके, हाँ एक डॉक्टर गोल है तो हाँ हमें पीसीबी लेके वो करना ही है, अब आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं है। अब यहाँ पे आपके आती है मल्टीपल थिंग्स, आप बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं। अब ये सोच रहे हैं कि मैं डॉक्टर बन पाऊँगा या नहीं बन पाऊँगा, ये आज मेरी फ्रेंड का ये हो गया, मेरी फ्रेंड के साथ ये हो गया, वो रो रही है, वो नहीं कर पाई, ये ये टेस्ट में उसके नंबर आए, मेरे टेस्ट में कम नंबर आए। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं मल्टीपल थिंग्स जब आप पढ़ाई करते वक्त सोचते हैं।
आप फ़ोन चलाते वक्त या फिर जब आप कोई अदर DISTRACTION वाला वर्क करते हैं, जैसे आप फ़ोन ही चला रहे हैं सपोज़ कीजिए तो आप तब सोचेंगे नहीं कि आपको मन में ये ख्याल रहता है कि हाँ मुझे पढ़ना है, बट ये जो फ़ोन एक DISTRACTION होती है वो आपकी आ जाती है। एंड पर जब ये आप जब फ़ोन चला रहे हैं तो आप पढ़ाई को फिर सोचते हैं ना हाँ बाद में कर लूँगा, पर जब आप पढ़ाई करते हैं तब आप ये नहीं सोचते कि आप मैं मल्टीपल, तो अब आप ये बाद में नहीं सोचते कि मैं बाद में सोच लूँगा, अभी पढ़ाई कर लेता हूँ। आप तब भी सोचते हैं। तो मल्टीपल थिंकिंग्स को हमें अपने माइंड से निकाल देना। आप जितना भी मना करेंगे कि बताओ बताओ, बट वो ज़रूर आएँगी। तो आपको क्या करना है, अभी आपकी स्टूडेंट लाइफ है, आपको क्या करना है, जब भी आपको DISTRACTION और आपके STUDIES में अंतर समझना है तो आप क्या करेंगे, DISTRACTION और STUDIES का एक ऐसे दीवार खड़ी कर देंगे, एक पेपर पे DISTRACTION और STUDIES की एक टेबल बना देंगे। DISTRACTION का जैसे आप फ़ोन जो भी आप सोच रहे हैं, जिस बात की DISTRACTION, अगर आप फ़ोन चला रहे हैं तो क्या मैं फ़ोन चला के कुछ मिल पाएगा मुझे, क्या आगे मैं कुछ कर लूँगा, ये जब मैं फ़ोन चला रहा हूँ फ़ोन में क्या चला रहा हूँ, उससे क्या कर लेंगे आप, वो आपको पता चलना चाहिए। दूसरा आप देखें इसमें कि आप पढ़ाई करते वक्त क्या सोच रहे हैं कि बर्थडे, दोस्त की बर्थडे पार्टी में नहीं जा पाया या उसे क्या गिफ्ट दूँगा, तो ये करके आपको कुछ मिलेगा, कोई प्रॉफिट होगा आपको, या आप ये जितनी भी DISTRACTION है उसका जो भी आप सोच रहे हो उससे करके मिलेगा क्या, वो आप लिख लेंगे। एंड स्टडी करके क्या मिलेगा, स्टडी करके आपको खुशी मिलेगी। अब आप कहेंगे ये तो हमें बर्थडे पार्टी एंजॉय करने के भी मिलेगी, तो खुशी वो वाली जो खुशी होती है ना जो कुछ अचीव करते हैं, जब आपका रिज़ल्ट होगा आएगा, चारों तरफ रिपोर्टर्स होंगे, आपकी मम्मी आरती की थाली लेके खड़ी रहेंगी एंड आप टीवी पे आएँगे, तो वो वाली जो खुशी होगी वो इस बर्थडे पार्टी की खुशी से बहुत बड़ी होगी। तब जब आप जो पार्टी देंगे ना उसे पार्टी कहा जाएगा। तो ये आपको देखना है कि आपको DISTRACTION को चुनना है या STUDIES को। जब भी आपके मन में कुछ सोचने, कुछ भी आप पढ़ाई करते वक्त सोचने लगे तो इस टेबल को ज़रूर उस वक्त बना लीजिए। उस वक्त उसी समय कहेंगे इसमें तो टाइम वेस्ट होगा, नहीं। आप जब एक सर्वे में माना गया कि आप पढ़ने से ज़्यादा लिखने में हमारी जो है वो ज़्यादा चीज़ याद रहती है। यानी आप कुछ पढ़ रहे हैं तो उसे आपको याद नहीं रहेगा, बट आप उसे लिख भी लेंगे तो आपको याद रहेगा। तो जब आप DISTRACTION और STUDIES वाला ये जो टेबल लिखेंगे ना, अपने हाथों से खुद बनाएँगे, तब आपको यह पता चल जाएगा कि यस ये तो गलत हो रहा था, यस कि क्या मेरे लिए सही है, क्या मेरे लिए गलत है। एंड फिर लास्ट में आती है आपकी ओवर थिंकिंग। ओवर थिंकिंग क्या होती है, अब जब आप ओवर सोचने लगते हैं कि मैं इतना पढ़ाई कर रहा हूँ एंड मैं फ़ेल हो गया तो क्या करूँगा, मैं सुसाइड कर लूँगा या फिर कुछ मैं सुसाइड कर लूँगी। ओवर थिंकिंग जो होती है वो आपकी आ, कहते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का दिमाग होता है, वो आपको ओवर थिंकिंग नहीं करनी। आप जब जिस चीज़ पे काम पे कर रहे हैं उसे फोकसली कर लीजिए। आपका एक एक मिनट कीमती है क्योंकि आपके इस साल बोर्ड एग्ज़ाम है।
उसका हर एक मिनट कीमती। आप ओवर थिंकिंग करने के बजाय एक चैप्टर कंप्लीट कर लीजिए, उन चैप्टर का मज़ा देखिए कि इस चैप्टर में चैप्टर यही नहीं होती कि बस पढ़ लिया, उस उस चैप्टर का वो किसने निकाला, वो कहाँ से ऐसी स्टोरी, ऐसी बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं, बहुत सारी स्टोरीज़ होती हैं। हर एक चीज़ तो हर एक चीज़ तो आपकी बुक में नहीं डाल दी जाती ना। अब जो डाली गई है वो भी इम्पोर्टेंट क्यों है, वो आपको समझने के लिए पढ़िए। चैप्टर्स को ध्यान दीजिए। हिस्ट्री के चैप्टर्स जो होते हैं वो बोरिंग लगेंगे, बट जो हमारी हिस्ट्री थी उसे जो पहले क्या होता था, अब क्यों नहीं होता वो ऐसा, वो जानने में जो मज़ा है ना, वो आ, आपको फील जो है वो पढ़ाई करने में बहुत अच्छा दिलाएगा। हिंदी के जो चैप्टर्स होते हैं वो एक हमें मोरल स्टोरीज़ देते हैं, तो उन चैप्टर्स को पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, हर एक सबके पीछे का तथ्य जानिए। ओवर थिंकिंग से कुछ नहीं होगा। डिस्ट्रैक्शंस एंड स्टडीज़ के बीच में आपको आपको चुनना है कि मैंने आपको बता दिया, सॉल्यूशन बता दिया कि आपको क्या करना है। अब ये जो डिस्ट्रैक्शन है आपको हमेशा डिस्ट्रैक्ट करेगा, आप क्योंकि ये बचपन से ही चलता आ रहा है। आप पहले आ, मम्मी कहती थी पढ़ाई कर लो, तो आप क्या कर लेते थे, जल्दी जल्दी अपना होमवर्क कंप्लीट कर लेते थे और थोड़ा सा याद करके खेलने चले जाते थे। होमवर्क करते वक्त मन क्या करता था, क्योंकि मम्मी भी यही कहती थी पहले पढ़ ले फिर खेलने चल जाइयो, और होमवर्क करते हुए भी मन करता था हाँ जल्दी से लिख लेता हूँ फिर खेलने चल जाऊँगा। तो ये डिस्ट्रैक्शन पहले खेलने जाने को था, अब फ़ोन को जाने को है। फ़ोन के पास चल जाओ या कहीं और कुछ भी आपका डिस्ट्रैक्शन, ये डिस्ट्रैक्शन की जो ब्रांचेस है वो बढ़ती गई, बट आपको सॉल्यूशन कभी नहीं मिला इसका। तो आज ये सॉल्यूशन अगर आप ये अपनाएंगे तो I hope आपका ये डिस्ट्रैक्शन जाएगा। I hope आपको ये आ, कैसे आप अपने अपनी लाइफ को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं इन छोटी छोटी सी बातों के लिए वो समझ आया होगा, और थोड़ा सा भी सॉल्यूशन मिला हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और ये जो टेबल बनाने के बाद आपको कुछ फोकस लगा कि हाँ मैं कर पा रहा हूँ, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताएं। और कोई भी आपकी दिल की बात हो, जस्ट लाइक कोई भी इस एज में जो जो भी बात होती है जिसे आप किसी को भी नहीं बता सकते, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, क्योंकि कमेंट सेक्शन में आपको कोई जज नहीं कर रहा, कोई कुछ बोल नहीं रहा। इन कमेंट अगर कोई बोलता भी है तो उसे रिपोर्ट करने वाला ऑप्शन भी आता है, तो वैसे कोई जज नहीं करता आपको, आपकी फीलिंग्स की कदर होती है। तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें, अपनी जो भी आपकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम हो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन कर कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी करिएगा। Thanks for watching you, bye bye guys.